क्या हाल है भाई सबके? ठीक हो? सब सही चल रहा है, है ना? तो CDS paper CDS 2 2022 के मैथ्स का पेपर का हम लोग सॉल्यूशन कर रहे हैं, है ना? तो लगभग हर दिन 10 से 20 सवाल मैं लेके आ रहा हूँ आपके सामने, उनका सॉल्यूशन, एक ऑथेंटिक सॉल्यूशन लेके आ रहा हूँ और in a much more easier way, ठीक है ना? तो जितना भी मैंने सीखा है सब कुछ मैं प्रयास कर रहा हूँ कि आप लोगों को सिखा सकूँ, ताकि जो एग्ज़ाम है ना आप लोग कोलैप्स ना कर पाओ, है ना? ये एग्ज़ाम आपको पता था काफ़ी टफ था, डिफिकल्ट था, तो इसमें भी कम से कम आपको 50 कर सकते थे आप, 50 से 60, ठीक है ना? वो पिकअप करना था आपको, कैसे कैसे क्वेश्चन करने थे, कौन से छोड़ने थे। अगर आप कहीं फंस गए किसी में तो आपसे 30 भी नहीं हो पाएंगे फिर, ठीक है। आइडियल अटेम्प्ट तो मैंने तुम्हें बताया था, ideal attempts are 40, I it means अगर 40 तक आप स्कोर कर रहे हो तो it is an, it is an ideal attempt, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। बट फिर भी अगर मैक्सिमाइज करना है इसको तो ओवरऑल मैक्सिमाइज करना है तो इसको पता है आपको इस बार की इंग्लिश का पेपर भी थोड़ा पैटर्न चेंज था, थोड़ा डिफिकल्ट सा था, तो वहाँ पे नंबर कम हो जाएंगे, तो आपको ओवरऑल स्कोर मैक्सिमाइज करना है तो उसके लिए आपको डिफिकल्ट पेपर में भी अच्छे नंबर लाने होते हैं ना। तो जैसे ये डिफिकल्ट पेपर था, फिर भी अगर आपकी थोड़ा कैलकुलेशन अच्छी होती या, अ, एक्स वाई मानने की अप्रोच अच्छी होती तो इसमें भी आप लोग या डिफिकल्ट क्वेश्चन को पहले छोड़ने की और इजी क्वेश्चन को पहले पिक करने की अगर आदत होती तो आप इसमें भी 50 से 55 मार्क कर सकते थे, ठीक है ना। तो ये बहुत मैटर करता है, हर पेपर में मैटर करता है कि पहले डिफिकल्ट को छोड़ो, पहले इजी को अटेम्प्ट करो, उससे आपका अटेम्प्ट, अ, उससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है, तो इससे आप डिफिकल्ट को भी आसानी से कर सकते हो। ये होता है, इट हैपन्स, है ना। तो इस, हमेशा एक बार पहले आसान सवालों को करो, मुश्किल सवालों को बिल्कुल मत जाओ, ठीक है। ये मेरी टिप रहेगी आज की कि पहले solve easy questions then come to difficult ones, ठीक है ना। अदरवाइज तुम लोग डिफिकल्ट में अटक जाओगे, फिर उसके बाद कुछ नहीं होने का, ठीक है। चलिए, अ, स्टार्ट करते हैं। आज 30 तक, आई, आई गेस 30 तक हमने सॉल्यूशन पूरे कर लिए हैं, है ना। सॉरी 40 तक हमने सॉल्यूशन कर रहे हैं पूरे, 41 से स्टार्ट कर रहे हैं आज, ठीक। तो चलो चलते हैं, एक मिनट है, चलिए। तो आपको स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है, आपको थोड़ा इतना बड़ा सा क्वेश्चन दिख रहा है, थोड़ा घबरा गए होंगे इसको देखते ही, है ना। तो चलो मैं बताता हूँ इसको कैसे सॉल्व करना था हमें। अच्छा देखो, यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे सिक्स बाई एक्स स्क्वायर है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ना 6 कॉमन ले लूंगा, इन दोनों को एक साथ लिख लूंगा, six x square plus one by x square, ठीक है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपका माइनस ट्वेंटी फाइव एक्स और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई एक्स कॉमन दिख रहा है, 25 कॉमन दिख रहा है दोनों में, तो मैं माइनस ट्वेंटी फाइव को ले लेता हूँ।
अंदर क्या बचा? X minus one upon x. चलिए बढ़िया चल रहा है, इतना समझ में आ गया, ठीक है। इसको माइनस ट्वेंटी फाइव लिया तो मैंने, अंदर क्या बच गया? X minus one upon x plus twelve equal to कितना हो गया? जीरो हो गया। अब इस वैल्यू को देखो ध्यान से, इसको मैं कितना मान रहा हूँ? पी मान रहा हूँ। देखो x minus one upon x को मैंने मान लिया पी, जैसे ही तुम इसका स्क्वायर करोगे यहाँ पे ये वैल्यू हो जाएगी x square plus one upon x square minus two a b, two into x into one upon x is equal to p square. ध्यान से देखो ये एक्स एक्स कैंसिल आउट हो गया। अब आपको जो फाइनल आंसर आया x square plus one upon x square का, वो आ गया पी स्क्वायर प्लस टू। ये माइनस टू था तो यहाँ चला जाएगा, कितना हो जाएगा? पी स्क्वायर प्लस टू। तो देखो बच्चों इसकी वैल्यू मुझे मिल गई है और इसकी वैल्यू तो मैंने मानी थी, तो मेरा जो फाइनल बन जाएगा ये क्या बन जाएगा? Six p square plus two minus twenty five p plus twelve is equal to zero. अब इसको मल्टीप्लाई करो अंदर further, six p square plus twelve minus twenty five p plus twelve is equal to zero. अब यहाँ पे हो जाएगा six p square minus twenty five p plus twenty four is equal to zero. अब आपको एक चीज़ पता है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन आपको मिल गई है, आपको सॉल्यूशन करना है इसका। तो आपको पता है इसको, इसको मल्टीप्लाई करते हैं ट्वेंटी फोर इंटू सिक्स को, ट्वेंटी फोर इंटू सिक्स करोगे जैसे ही तुम, ये हो जाएगा वन फोर्टी फोर, और वन फोर्टी फोर का फैक्टर करने हैं आपको ताकि उन दोनों का सम या subtraction जो भी है वो आपका ट्वेंटी फाइव के बराबर आ जाए। तो आपको पता है तो वन फोर्टी फोर के क्या क्या फैक्टर होते हैं, सिक्सटीन होता है, एक नाइन होता है। अच्छा दोनों को माइनस माइनस सम कर दूंगा तो कितना हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी फाइव पी हो जाएगा। तो करते हैं इसको ऐसे ही, हो जाएगा six p square minus sixteen p minus nine p plus twenty four is equal to zero. यहाँ से आप क्या करोगे, देखो यहाँ से क्या करोगे आप, टू पी कॉमन लोगे, अंदर क्या बचेगा eight, sorry my mistake, eight नहीं बचेगा, हाँ बचेगा आपका अंदर, हम्म, अंदर क्या बचेगा बच्चों आपका थ्री पी माइनस एट, और यहाँ पे भी आप माइनस थ्री कॉमन लोगे तो अंदर क्या बचेगा थ्री पी माइनस एट। तो आपको जो फाइनल आंसर आएगा पी इक्वल टू कितना आ गया एट अपॉन थ्री, और दूसरी वैल्यू कितनी आ गई, देखो टू पी माइनस थ्री भी कॉमन आ जाता है ना, दूसरी वैल्यू आ जाएगी आपकी थ्री अपॉन टू, ठीक है ना, इतना समझ गए होंगे आप। एक की वैल्यू आ गई एट अपॉन थ्री पी की वैल्यू, और वैल्यू आ गई थ्री अपॉन टू, दो वैल्यूज आ गई यहाँ से, ठीक है ना। देखो ना इसको आप, ये क्या होगा बेसिकली आपका, ये होगा आपका थ्री पी माइनस एट को कॉमन लोगे और अंदर क्या बचेगा two p minus three is equal to zero. ये दो चीज़ें हैं, एक ये और एक ये, ठीक है ना। तो पी के जो फैक्टर, जो पी की वैल्यूज आई वो आई एट अपॉन थ्री और एक आया थ्री बाई टू।
अब देखो ध्यान से, यही, ये तो यही तो पी माना था हमने, इसी को तो हमने पी माना था। ये देखो यहाँ ध्यान से x minus one upon x बराबर पी, तो पी की वैल्यू बताने थे आपको। देखो वन बाई टू थी, नहीं थी, थ्री बाई टू थी, हाँ थी, थ्री बाई टू हमें दिख रहा है यहाँ पर, ये वैल्यू थी थ्री बाई टू, तो ये आंसर हमारा बिल्कुल सही आंसर है, second one is the right answer, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। अब अब पूछा गया what is the one of the possible values of x square plus one by x square. देखो x square plus one by x square की वैल्यू कहाँ से, यहाँ से हमने डिटरमाइन की थी, तो वो कितना हो रहा था, हो रहा था आपका x square plus one by x square minus two equal to p square हो रहा था। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही थी, x square plus one by x square की वैल्यू आ रही थी आपकी पी स्क्वायर प्लस टू, ठीक। अब यहाँ से आपने एक वैल्यू थ्री बाई टू ले ली है, एक वैल्यू क्या ले लिया आपने, थ्री बाई टू। अब थ्री बाई टू को पी पुट करना पी की जगह, तो करो जरा कितना हुआ, नाइन बाई फोर हुआ ये, प्लस टू कितना आया ये, ये आपका आ गया देखो seventeen upon four, seventeen upon four का आंसर में दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, तो इसकी दूसरी वैल्यू पुट करेंगे। पी की जो दूसरी वैल्यू थी ये थी p equal to eight upon three. अब इसको पुट कर दो तो पी स्क्वायर कितना हो जाएगा, sixty four upon nine plus two कर दो, ये फाइनल आंसर है ना हमारा ये वाला, तो ये हो जाएगा आपका sixty four plus eighteen upon nine. अगर समझ नहीं आता तो एक बार दोबारा देख लिया करो वीडियो, है ना, पीछे रिवर्स करके। तो ये फाइनल आंसर आपका आ गया एटी टू अपॉन नाइन, तो eighty two upon nine is the right answer. समझ में आया? बड़े आसान तरीके से आपका ये आंसर निकल गया। कई टीचर लोग फालतू के वैल्यू पुटिंग कर रहे थे इस सवाल में, वैल्यू पुटिंग से ये सवाल बहुत ही टाइम टेकिंग हो जाएगा, टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा ना, तो इसलिए you have to just go through by the traditional method. Traditional method is the best method over here, otherwise you will stuck in value putting. Value putting करते जाओगे तो भाड़ में जाओगे, कुछ समझ नहीं आएगा क्या हो गया, ठीक है। चलिए अब consider following three items that follow. एक एक ट्रायंगल दिख रहा है, साइड कितनी है पंद्रह, देखो पंद्रह नौ और बारह एक ट्रिपलेट बनाते हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ट्रिपलेट मतलब एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं, तो राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे बड़ी साइड क्या होती है, उसका हाइपोटेनस हो जाता है। पंद्रह सेंटीमीटर ये हो जाएगा, बारह सेंटीमीटर ये हो जाएगा, नौ सेंटीमीटर ये हो गया, ठीक है। अच्छा आपको एक बात पता है कि अगर थ्री फोर फाइव जो ट्रिपलेट्स होते हैं, पता ही है आपको, ये फाइव सेंटीमीटर, ये फोर, ये थ्री, ये ट्रिपलेट बनाते हैं, यानी कि पाइथागोरस थ्योरम को प्रूव करते हैं। पाइथागोरस थ्योरम एप्लीकेबल होता है इस पे, ट्रिपलेट्स पे। अगर इस थ्री फोर फाइव में किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करूँ ना, वो भी आपका ट्रिपलेट ही बनाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे उन्होंने तीन से मल्टीप्लाई कर दिया है, तो नौ बारह और पंद्रह, तो ये भी क्या बनाएंगे, एक ट्रिपलेट बनाएंगे। तो ये तरीका भी आपको पता होना चाहिए, how to calculate triplet as soon as possible, ठीक। चलिए ये ट्रिपलेट बन गया, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ये पंद्रह, ये बारह, ये नौ, ये ट्रिपलेट बना रहे हैं। अब सवाल क्या पूछा गया है, पहला सवाल तो ये पूछा गया कॉस स्क्वायर ए, चलो मैं लिख लेता हूँ ए ए बी है पंद्रह सेंटीमीटर और ये सी हो जाएगा। तो cos square A plus cos square B plus cos square C पूछा गया किसके बराबर होगा। अच्छा मुझे बताओ कॉस स्क्वायर सी किसके बराबर होगा? देखो ध्यान से, कॉस स्क्वायर सी यानी कि नब्बे डिग्री कितना बड़ा होगा, मतलब बताओ कितना होगा ये? कॉस नब्बे की वैल्यू कितनी थी? जीरो, तो, तो जीरो हो गया, इसको जीरो लिखो, इसको हटाओ, फेंको इसको बाहर। अच्छा अब इसको देखो ध्यान से, cos square A plus cos square B. अच्छा कॉस स्क्वायर ए लिख दिया मैंने नॉर्मली, प्लस, अब मुझे बताओ बच्चा ये नब्बे है, ये ए एंगल है, ये सपोज थीटा एंगल है कुछ भी, तो ये कितना हो जाएगा? ऑब्वियसली ये नाइन्टी माइनस थीटा ही तो होगा, यही तो चीज़ यहाँ पे अप्लाई करनी थी, पूरी वैल्यू थोड़ी निकालनी थी कॉस कॉस बी की। कहीं तुम पता लगा वहाँ पे ऐसे वैल्यू निकाल रहे हो कि कॉस ए बराबर क्या हो जाएगा, A C upon A B करके तुम पूरी वैल्यू निकाल करके तुम सॉल्व करो। नहीं, ऐसा नहीं करना था बच्चा इसमें। देखो एक वैल्यू तो होगी कॉस ए और एक वैल्यू होगी कॉस जो बी है वही तो आपका क्या है नाइन्टी माइनस ए है, और एक की वैल्यू तो जीरो होगी, इसको हटाओ फेंको बाहर। ये हो गया आपका कॉस स्क्वायर ए प्लस, देखो cos square ninety minus A यानी कि sine square A, cos square A plus sine square A कितना होता है वन। ये प्रॉपर्टी सबको पता है, cos square theta plus sine square theta की जो वैल्यू है वो कितनी होती है बच्चा वन। तो ये प्रॉपर्टी का यूज करना था यहाँ पे, सेकंडों में तुम्हारा आंसर कितना आता वन। अब आगे बढ़ते हैं, देखो अगर ऐसे ऐसे सवालों को पिक करोगे फटाफट तभी तो आपका आंसर जल्दी जाएगा, अदरवाइज अगर तुम मेथड गलत लगा दिया तुमने तो तुम अटक जाओगे और सारा का पेपर का पेपर धराशायी होके करके तुम आ जाओगे, कुछ हासिल तुम्हें नहीं होगा। सेम चीज यहाँ पे देखो, सेम चीज यहाँ पे क्या देखते हैं, देखो वही पंद्रह बारह और नौ। अब देखो अच्छा sine square C, sine square C कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, साइन सी मतलब साइन नब्बे कितना होता है वन होता है। अब यहाँ पे भी क्या करो, एक को कॉस स्क्वायर में चेंज कर दो, कॉस कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा ये, तो sine square A plus cos square A कितना होता है वन होता है, प्लस वन कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये वैल्यू टू के बराबर आ जाएगी, ठीक है। वन प्लस वन कितना हो गया टू, यहाँ पे two is the right answer over here, ठीक है ना, ज़्यादा सोचना ही नहीं था। अच्छा अब एक तुम्हें कहा गया था कि एक सर्कल के अंदर इसको इंस्क्राइब किया गया ट्राइंगल को, ट्राइंगल को सर्कल के अंदर इंस्क्राइब किया मतलब जो बाहर वाला, बाहर वाला सर्कल है ये कैसा सर्कल है आपका, इसको बोलते हैं हम सरकम सर्कल। अगर ट्राइंगल के बाहर है तो इसको हम क्या बोलते हैं सरकम सर्कल। अच्छा अब देखो यहाँ ध्यान से ये 90 डिग्री बन रहा है यहाँ पे। आपको एक चीज़ पता है और पता नहीं है तो आज नोट कर लेना कि कोई भी जब भी जो भी राइट एंगल ट्राइंगल होता है ना, उसके बाहर से अगर मैं सरकम सर्कल बनाता हूँ, एक सरकम सर्कल बनाता हूँ, अच्छा सर्कल नहीं बन रहा यार, क्या करूँ। <laughs> हाँ तो सर्कल सर्कल जो भी बनाता हूँ मैं, उसकी जो रेडियस होती है ना बच्चों, वो इसके हाइपोटेन्यूज का आधा होती है, सीधे सीधे। हाइपोटेन्यूज का क्या होती है? आधा होती है, सीधे सीधे आंसर हो जाएगा सी। अगर आपको फॉर्मूले से करना है तो फॉर्मूले से भी कर सकते हो कि सर्कम रेडियस यानी कि बड़ा आर बराबर कितना होता है, A B C upon four delta. तो निकालते रहना, वैल्यू तुम्हारी आ जाएगी, आंसर तुम्हारा आ जाएगा हाइपोटेन्यूज का आधा, ठीक है, हाइपोटेन्यूज का आधा ही आंसर आएगा। ए बी सी क्या है, डिफरेंट साइड्स हैं, और डेल्टा क्या है, डेल्टा आपका एरिया ऑफ ट्राइंगल है। राइट एंगल ट्राइंगल का तो एरिया तो पता ही होगा ना आपको, half into base into height या परपेंडिकुलर। कर लेना उससे अगर कैलकुलेट करना चाहते हो लंबे मेथड से, है ना, यू आर मोस्ट वेलकम, आराम से कीजिएगा। अच्छा, क्या कहा गया आपको, the angle of elevation of a cloud at C from a point P. Cloud यहाँ पे कोई सी है और यहाँ पे कोई पॉइंट पी है, एंगल ऑफ एलिवेशन दिया है, ठीक है ना। H metre above from the surface of lake is thirty, thirty degree. देखो यहाँ पे जो है ये सरफेस से, यानी कि जो लेक का सरफेस है ना, सरफेस ऑफ लेक, उससे कितना एच मीटर्स अबव है, ठीक। उसके बाद भैया हाँ एक मिनट है बेटा, तो इसके बाद जो वैल्यू आएगी वो आएगी, ये एच मीटर्स अबव है, ये थर्टी डिग्री है इसमें एंगल, ठीक है। तो थर्टी डिग्री का एंगल है। और इसके बाद क्या किया गया, theta be the angle of depression of the reflection of the cloud in the lake from the point P. अच्छा, इसके नीचे एक सरफेस होगा इसका नीचे पे, उस पे थीटा एंगल बन रहा है इसका, उस पे कौन सा एंगल बन रहा है, थीटा एंगल बन रहा है, और वो भी इस लेक के सरफेस से एच मीटर्स डाउन है, तो ये भी एच मीटर्स डाउन है और इसके ऊपर एच मीटर्स अबव है ये, ठीक है। उसके बाद पूछा गया है what is the value of theta, theta की वैल्यू निकालनी है यहाँ पे। तो देखो सबसे पहली बात, ये जो, ये जो है यहाँ पे, ये भी क्या है, एच मीटर्स है, और इसकी वैल्यू भी कितनी है, एच मीटर्स है। तो और इसके में देखिए एक कॉमन साइड है, वो कितना है, ये कॉमन साइड हो जाएगी इसकी, ठीक, ये कॉमन साइड होगी, और ये एच मीटर्स अबव है, ये भी एच मीटर डाउन है। तो देखो एक दो ट्रायंगल बन रहे हैं, एक यहाँ ट्रायंगल बन रहा है, इसका रिफ्लेक्शन तो यहाँ पे मान रहे हैं, रिफ्लेक्शन इसका यहाँ पे बन रहा है। तो एच मीटर्स अबव ये ग्राउंड से अबव हो गया, एच मीटर्स ग्राउंड से डाउन हो गया, और ये कॉमन साइड होगी। अब मुझे बताओ ये क्या बन जाएगा आपस में, ये नाइन्टी डिग्री, नाइन्टी डिग्री, ये दोनों बन जाएँगे आपका सिमिलर ट्रायंगल बन जाएँगे, है ना, सिमिलर ट्रायंगल बन जाएँगे। और इसकी वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, थीटा की वैल्यू सीधे सीधे थर्टी डिग्री आ जाएगी। सारे एंगल बराबर होते हैं, सारे एंगल बराबर, सारे साइड बराबर हो जाएँगी, ठीक है। Sorry, similar congruent triangle, congruent triangle बोलते हैं इसको, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल बन जाएँगे। तो सारी वैल्यूज बराबर हो जाएँगी, एंगल की भी और साइड की भी, सब कुछ बराबर हो जाएगा। तो थीटा इक्वल टू कितना हो गया, thirty degree, thirty degree is the right answer. इसके बाद आगे क्या पूछा गया है, What is PC is equal to, PC की वैल्यू पूछी है। अच्छा पीसी की वैल्यू पूछी है मतलब पीसी ये है, पीसी कुछ नहीं है, लगा दो, क्या लगाना चाहते हो इसमें, क्या लगाओगे आप। देखो एच यहाँ पे है, इसकी वैल्यू निकालनी है। What is PC is equal to, ठीक है, तो पीसी को लगाना चाहते हो तो लगा दो, हो जाएगा आपका साइन लगा दो यहाँ पे, sine thirty, sine thirty degree is equal to, sine thirty degree is equal to हो जाएगा आपका थर्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होगी, एच अपॉन पी सी, और पी सी की वैल्यू हो जाएगी H upon sine thirty, sine thirty कितना हो जाएगा आपका, हम्म, साइन थर्टी कितना हो गया वन बाई टू, यानी कि जो पी सी की वैल्यू आई है टू एच आ गई। पीसी की वैल्यू कितनी आ गई, टू एच, तो two H metre is the right answer. ठीक है, चलिए आगे चलते हैं हम। अब frequency distribution table is given below, एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की टेबल है यहाँ पे सामने दिख रही है आपके, आपको बताया गया है दो वैल्यूज दी हुई हैं, total frequency is 200 and mean of the distribution is 1.46। तो मीन डिस्ट्रीब्यूशन जो है, मीन ऑफ द, इसका मीन दिया हुआ है यानी कि माध्य दिया हुआ है 1.46 और आपका टोटल फ्रीक्वेंसी दी हुई है 200। एक मिनट, हम्म, टोटल फ्रीक्वेंसी कितनी कितनी है 200 है और मीन ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन कितना है 200 है। अच्छा, अब टोटल फ्रीक्वेंसी है मतलब इन सबको ऐड करोगे इसकी वैल्यू कितनी आनी चाहिए 200 के बराबर आनी चाहिए, तो सबको ऐड कर दो, 46 plus P plus Q plus 25 plus 10 plus 5 बराबर कितना है 200 है। इन सबको ऐड करो 30, इन सबको ऐड करोगे देखो 30 और 35 कितना हुआ ये 25 प्लस, हाँ ठीक है 30 40 86 plus P plus Q is equal to 200 और पी प्लस क्यू की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी 114, 114 आ गई पी प्लस क्यू की वैल्यू। अच्छा, सेकंड जानकारी क्या दी है आपके पास कि mean of the distribution is 1.46। अच्छा देखो, जब भी ऐसे फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन होता है तो अगर उसका मुझे, अ, मीन निकालना होता है तो मीन का फॉर्मूला क्या होता है, बराबर sigma F I X I upon sigma F I. तो sigma F I X I क्या होता है बेसिकली, इन दोनों को गुणा करेंगे पहले, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इनको, इनको, इनको सबको मल्टीप्लाई करके आपस में ऐड कर देंगे। ठीक है, तो करो, देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो 46 इंटू जीरो कितना हो जाएगा 0 प्लस पी इंटू वन कितना हो जाएगा P plus Q into two कितना हो जाएगा two Q plus twenty five into three कितना हो जाएगा 75 प्लस टेन इंटू फोर कितना हो जाएगा 40 प्लस फाइव इंटू फाइव कितना हो जाएगा 25 अपॉन कितना हो जाएगा, देखो टोटल जितनी फ्रीक्वेंसी होती है, जितनी वैल्यूज होती है, यानी कि जितनी बार वो चीज़ें हो रखी है ना, उससे डिवाइड कर देते हैं, यानी कि नंबर ऑफ Number of total observation, total observation ही तो आपका फ्रीक्वेंसी है, तो 200 से डिवाइड कर दो इसको, इसकी वैल्यू कितनी है 1.46 के बराबर। तो फर्दर कैलकुलेट करोगे p प्लस टू क्यू, इसको जोड़ोगे हंड्रेड वन फोर्टी हो गया ये, इज इक्वल टू ये कितना हो गया, हाँ one forty is equal to, देखो यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे आप तो जाएगा टू नाइन्टी टू, कैलकुलेट करके देख लेना टू नाइन्टी टू। यहाँ से p प्लस टू क्यू की वैल्यू आ गई आपका टू नाइन्टी टू में से वन फोर्टी माइनस करोगे ये हो जाएगा आपका one fifty two, one fifty two के बराबर आ गई p प्लस टू क्यू की वैल्यू आ गई वन फिफ्टी टू। बस आपको सीधे माइनस करना है, पी और क्यू की वैल्यू निकालनी है। माइनस किया आपने, ये कैंसिल आउट हो गया, क्यू बराबर कितना हो गया 152 में से अगर 114 माइनस करोगे कितना आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा थर्टी एट, थर्टी एट आ जाएगा, ठीक है। फिर क्यू की वैल्यू पुट करोगे thirty eight is equal to one hundred fourteen, तो पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से कैलकुलेट करो कितनी आ जाएगी सेवेंटी सिक्स, सेवेंटी सिक्स, हाँ सेवेंटी सिक्स, ठीक है। तो देखो पी की वैल्यू पूछी गई यहाँ पे, what is the value of P, तो पी की वैल्यू कितनी होगी 76 यानी कि सी। और उसके बाद क्यू की वैल्यू पूछी गई, क्यू की वैल्यू कितनी हमारी 38, तो ये हो जाएगा आपका 38 is the right answer here. अच्छा, इसके बाद पूछा गया था what is the median of the distribution, इसका मीडियन कैलकुलेट करना था आपको, ठीक है। तो मीडियन कैलकुलेट करना सिखा देता हूँ मैं आपको जरा। मीडियन कैलकुलेट करने के लिए क्या करना पड़ता है, देखो पहले दो हट-, दो सौ बार कोई चीज हुई है, ठीक है ना, 200 बार, 200 ऑब्जर्वेशन है, तो ये इवन नंबर है, तो आप पता है आपको इसका जो मीडियन होगा, पहले इसको डिवाइड कर दो, 100 hundred term plus one zero one term बटे दो, यानी कि 100 पे जो टर्म आ रही है और जो 101 में जो टर्म आ रही है उसको 2 से डिवाइड कर दोगे तो भी आपका मीडियन निकल जाएगा। इस तरीके से हम मीडियन निकालते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करना, क्या करना पड़ता है हमें, सबसे पहले, सबसे पहले हमें कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी होती है, जो कहाँ से निकलेगी, यहाँ से निकलेगी। देखो कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी होती है, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कुछ नहीं होती है, इनको ऐड करते जाते हैं, ठीक है। पहले 46 है, 46 को 46 ही रखा मैंने, सेकंड वाले में 46 प्लस कितना कर दिया मैंने, 46 प्लस 76 कर दिया, तो मैंने 122 आ गया, ठीक है, 122 आ गया। उसके बाद ऐड करते जाओ ऐसे करके, 46 122 आ गया, उसके फर्दर ऐड करोगे कितना आ जाएगा एक सौ बासठ, हाँ, सॉरी 160 आ जाएगा। इसी तरीके से ऐड करते जाओगे तो यहाँ पूरा 200 हो जाता है लास्ट में। अब 200 को तुमने दो, दो सौ को तुमने 2 से डिवाइड किया, कितना आ गया 100 टर्म, यानी कि सौवीं टर्म। तो सौवीं टर्म कौन सी है बताओ मुझे। देखो सौवीं टर्म, जो सौवीं टर्म होती है ना, ये देखो 46 बार तो जीरो आया, उसके बाद की जो टर्म्स है ना उसमें क्या आ रहा है, 1 1 1 आ रहा है, तो सौवीं टर्म पे भी 1 आ रहा है, एक सौ एकवीं टर्म पे भी 1 आएगा, तो यानी कि जो मीडियन आएगा आपका फाइनली मीडियन आपका वन ही आएगा। मीडियन तो राइट आंसर इज वन। तो what is the median of the distribution? Median of the distribution हो जाएगा आपका one. One is the right answer over here. तो आई होप आपको ये सेशन भी अच्छा लगा होगा। फटाफट कैसे कैसे तरीकों से आप सवाल को सॉल्व कर सकते हो, है ना, तो वो चीज़ें समझ में आई होंगी। अभी तो इंटरेस्टिंग पार्ट्स आने वाला है। इंटरेस्टिंग पार्ट इसका ट्रिगो था, काफ़ी ट्रिगो आई थी, काफ़ी क्वेश्चंस आए थे, बड़ा ही अच्छा ट्रिगो था, मज़ा आ गया था, ठीक है ना। As a teacher, as a student तो आपको मज़ा नहीं आया होगा, ठीक है। तो अच्छा, इसको अच्छे से समझ लेना, सीख लेना। कुछ मैंने वीडियोस और भी करवाई हैं पहले, उनको भी देख लिया करो। लॉग वगैरह के प्रॉपर्टीज़ वगैरह बताई हैं मैंने पहले भी, कुछ लॉग वगैरह है, कुछ स्टैट, हाँ स्टैट मैंने करवा रखी थी पहले वीडियो, जो बच्चे नहीं देखे गए होंगे उनको फ़ायदा नहीं मिला होगा। स्टैट के क्वेश्चन कभी ना कभी आते ही हैं, तो ऐसा नहीं सोचना है कि पिछली बार नहीं आया तो इस बार भी नहीं आएगा, ठीक है। तो स्टैट थोड़ा पढ़ लेना है प्रॉपर तरीके से, आ, अच्छा कर लोगे स्टैट में, ईजी होता है, जल्दी हो जाता है, ठीक, अगर थोड़ा कैलकुलेशन अच्छी है तो। तो आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, ठीक है। अच्छा लगता है तो चीज़ों को लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करो, कमेंट मार दिया करो, बस लोगों के पास पहुंच जाए चीज़ें, जो जेन्युइन कंटेंट है वो लोगों के पास पहुंच जाए, बस डेट्स इट. बाकी तो हम कुछ नहीं चाहते हैं और, और बाकी तैयारी करते रहो, ठीक है ना। चलिए आज इतना रखते हैं सेशन को, ठीक है। Okay, bye bye, tata.